कि दुमिश्कार स्वागत है आपका दोने शर्म व्लॉक्स खाट उच्री शाड़ी से आज आपके लिए फिर हवी साड़ियां कुछ कम रेट में कुछ तोग निकाला है स्टॉक क्लिरेंस सेल के हिसाब से लास्ट वीक भी मैंने वीडियो बनाई थी जिसका काफी अच्छा रिस्पॉंस रहा उसका कस्टमर्स को भी काफी फायदा हुआ उससे और आज भी आपके लिए कुछ तोग निकाला है या आप देख लीजिए जिसको आप चोईस करें उस पर टिक करके भेजिए कुछ कस्टमर्स का मेसेज आता है कि सर यह साड़ी खोल के दिखाए तो खोल कर यह पॉसिबल नहीं है इतनी साड़ी कर आपको खोल के दिखाए लेकिन यह हमारी गारंटी है कि साड़ी में कोई दिक्कत नहीं है कि साड़ी की लेंद पूरी है काम पूरा है कोई साड़ी में डिफेक्ट नहीं है वह सब हमारी जवाबदर है उसके लिए आप निश्चिंत रहे हैं साड़ी का सेलेक्शन करके आप कलर के ओपर टिक जरूर लगाईए और इसका मौके का फायदा उठाईए यह सब साड़ी क्लिक करके हमें बेज दीए और जल्दी से जल्दी बेज़िए तक कि आपको साड़ी मिल सके क्योंकि ज्यादा लेट होने के बाद स्टॉक अबलेबल नहीं होगा जो भी स्टॉक है जो भी कलर हैं सब आपके सामने है इसमें कोई कलर अलग से नहीं है और जो भी स्टॉक हमें क्लियर करना है वो सभी आपको अमने दिखा दिया है और सभी हैवी साड़िया है से आख़ा है Talk में अगुशक देखा कि Cult को ह चाड़िया है दोwarना कि गいます सेल में डाल दिया है कि रेंस कुछ तॉक दिखिए ने को चाहँ है उजब से लोगा दोगाता हूं इसके बाद ये आपके कुछ होड़ डिजाइन से हैं इसमें लाइट डस्ती सभी तरह के मैचिंग अवलेबल है मिक्स भी है कुछ लाइट मैचिंग है कुछ डस्ती मैचिंग है और काफी फायदा के लिए जिसको शादी बगार मैं अपना लेने दिने के साब से चाहिए तो ले सकता है इस रेट में कि साड़ी आपको कहीं नहीं मिलेगी और जंदी से जंदी आप इसको ओर्डर कीजिए मैं बार-बार आपको बोल रहा हूं थोड़ा साथ तो कि उसका कलर आउट और स्टोक हो जाता है तो आप लोग को टिक करके बेजिए और और चार्ज एकस्टा रहेगा आपको पता है कोई कस्टमर प्लीज यह मैसेज ना करें वाट्सब ना करें कि सारी साड़ी खोल कर दिखाना पॉसिबल नहीं है साड़ी फ्रेश है यह हमारी गरेंटी होगी और फुल लेंथ है फुल वरकर जिन कस्टमर ने पहले लिए हैं सबको पता हुगा तो आप सोच्वाइस कीजिए और फटाफट हमें वाट्सब कीजिए जो भी लोग चैनल पर पहली बार नए हैं चैनल वो सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए ताकि आपके लिए नए नए वीडियो उस्तेरे बनाते रहें है अरहे है या सब्सक्राइब करें थे ना उनको को अब शुआ अब शुल को